Hi everyone, we are discussing different methods to separate the component of a mixture. आज हम डिस्कस करेंगे Centrifugation. Centrifugation कब यूज़ होता है? एग्जाम्पल है जब हमें क्रीम सेपरेट करना है मिल्क से। तो बेसिकली हम Centrifugation कब यूज़ करते हैं? Sometimes the solid particles in a liquid are very small and pass through filter paper. कई बार क्या होता है, जो सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज़ हैं, सस्पेंडेड पार्टिकल्स जो हैं, वो आपकी फ़िल्टर आउट नहीं हो पाती अगर हम फ़िल्टर पेपर से अगर फ़िल्टर करने की कोशिश करते हैं तब भी। ठीक है, इनका साइज़ इतना छोटा होता है कि ये फ़िल्टर पेपर के थ्रू भी क्रॉस कर जाते हैं आपके मिक्सचर में। तो ऐसे में हम ऐसे मिक्सचर्स को Centrifugation की हेल्प से सेपरेट आउट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोलॉइडल सॉल्यूशंस जो होते हैं उन्हें हम Centrifugation की हेल्प से सेपरेट आउट कर सकते हैं। ये आपका कब यूज़ होता है Centrifugation? जब आपके पार्टिकल्स का साइज़ बहुत छोटा है और वो पूरे मिक्सचर में सस्पेंडेड है। तो इसमें हम क्रीम अलग करेंगे मिल्क से। तो इस एक्टिविटी के लिए हमें क्या लेना है? फुल क्रीम मिल्क लेना है टेस्ट ट्यूब में। अब उस टेस्ट ट्यूब को आप Centrifugation मशीन में रखेंगे या फिर हम मिल्क को सेंट्रीफ्यूगेट कर सकते हैं बाय यूजिंग मिल्क चर्नर। ये Centrifugation मशीन होती है, इसमें टेस्ट ट्यूब होल्डर्स हैं। तो इसमें हम टेस्ट ट्यूब में अपना सैंपल लोड करके इन होल्डर में पुट करते हैं और ये जो मशीन है ये इन टेस्ट ट्यूब्स को, हमारे मिक्सचर को बहुत स्पीड में स्पिन करेगी। तो स्पीड में स्पिन करने से क्या होता है, जो पार्टिकल्स डेंस होते हैं, हैवी होते हैं, वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं और जो लाइटर पार्टिकल्स होते हैं वो टॉप में आ जाते हैं। अगर Centrifugation मशीन नहीं है तो हम मिल्क चर्नर भी यूज़ कर सकते हैं, या आपने अपने घरों में या फिर विलेजेस में देखा होगा। फॉर एग्जांपल इस केस में आपका ये जो मिडल जो आपका चर्नर है उससे स्टिक, उस स्टिक से आपका ये रोप अटैच है। इस रोप को हम कंटिन्यूसली पुल करते रहते हैं, जिससे इस पॉट के अंदर आपका मिल्क कंटिन्यूसली रोटेट होता रहता है, स्पिन होगा, जिसकी वजह से आपका जो हैवी पार्टिकल्स हैं, डेंस पार्टिकल्स हैं, वो नीचे सेटल हो जाते हैं और जो क्रीम है, जो लाइटर होता है, वो ऊपर टॉप में आ जाता है। तो Centrifugation के पीछे का टेक्निक क्या है, इसमें हम अपना मिक्सचर लेते हैं, आपकी ये सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज़ हैं, सस्पेंडेड या पार्टिकल्स हैं। तो जब आप इसे रोटेट करवाओगे बहुत स्पीड में कंटिन्यूसली कुछ टाइम तक, तो इससे क्या होगा, आपके जो पार्टिकल्स हैं जो डेंस होते हैं वो नीचे कलेक्ट हो जाते हैं बॉटम में, और जो लाइट होते हैं वो ऊपर टॉप में आ जाते हैं। तो इस तरीके से हम डेंसिटी के बेसिस में आपके पार्टिकल्स को सेपरेट आउट कर रहे हैं। तो जो फैट होता है वो लाइट होता है तो ऊपर फ्लोट करेगा, और जो बाकी का लिक्विड होगा मिल्क में वो नीचे आपका सेटल हो जाता है। तो इस तरीके से हम फैट और आपके मिल्क से फैट को अलग कर सकते हैं।
तो यहाँ पे हमने Centrifugation कर रहे हैं, हमने मिक्सचर किस चीज़ का लिया है, यहाँ आपका मड है। मड में हम क्या देखते हैं, जो हैवी पार्टिकल्स होते हैं वो तो सेटल हो जाते हैं, लेकिन आपका जो वाटर है अभी भी क्लियर नहीं है। आप देख सकते हैं टेस्ट ट्यूब में उसमें अभी भी सॉइल के छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं। और दूसरा ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के पार्टिकल्स भी सस्पेंडेड रहते हैं, आप देख सकते हैं इसमें ये वाइट कलर का सॉल्यूशन हमें दिख रहा है। तो इसमें जो वाइट कलर के पार्टिकल्स हैं वो किस वजह से हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की वजह से। अब इसमें हम इन टेस्ट ट्यूब को स्पिन करवाएंगे स्पीड में एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम तक। और स्पिन कराने के बाद हम चेक करेंगे आपका जो पार्टिकल्स हैं कैसे सेपरेट आउट हो रहे हैं on the basis of their density. आप देख सकते हैं जो मड के पार्टिकल्स थे, जो सॉइल के पार्टिकल्स थे वो नीचे सेटल हो गए क्योंकि उनकी डेंसिटी ज़्यादा थी वाटर से। सेम आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के पार्टिकल्स आप देख सकते हो नीचे सेटल डाउन हो गए, ऊपर आपको क्लियर वाटर मिल गया। अब प्रिंसिपल क्या होता है आपके Centrifugation के पीछे? Denser particles are forced to the bottom and the lighter particles stay at the top when spun rapidly. अगर आप अपने मिक्सचर को कंटिन्यूसली स्पिन करवाओगे रैपिडली तो इससे क्या होगा, जो पार्टिकल डेंसर हैं वो नीचे सेटल हो जाएंगे और जो लाइटर हैं वो ऊपर टॉप में रहेंगे। तो हम डेंसिटी के बेसिस में यहाँ पे पार्टिकल्स को अलग कर रहे हैं। एप्लीकेशन क्या है Centrifugation की? Use in diagnostic labs for blood and urine test. Blood and urine test किया जाता है, सेंट्रीफ्यूगेट किया जाता है ब्लड और यूरिन को, जिससे हम कई सारे टेस्ट करते हैं। डेयरीज या घरों में आपका बटर सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा वॉशिंग मशीन्स में हम देखते हैं आपके कपड़ों को ड्राई करने के लिए जो आपके क्लॉथ्स हैं वो वाटर में कंटिन्यूसली रोटेट होते रहते हैं, तो उससे क्या होता है, आपका वाटर और जो क्लॉथ्स हैं वो डेंसिटी के बेसिस में सेपरेट आउट हो जाते हैं, जिससे आपके कपड़े ड्राई आउट हो जाते हैं। जिससे आप अब वॉशिंग मशीन के केस में क्या होता है, मशीन वेट क्लोथ्स को कंटिन्यूसली स्पिन करवाती है, इससे क्या होगा, वाटर आपका रेंज हो जाता है। ठीक है, जो वाटर की डेंसिटी अलग है, क्लोथ्स की अलग है, तो डेंसिटी के बेसिस में सेपरेट आउट हो रहे हैं वाटर क्लॉथ से और आपका क्लॉथ जो है ड्राई हो जाता है।